हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अक्षतिवारी और आप देख रहे हो यूटूब चैनल एक और लाइन पॉइंट आज है संडे और जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने रोजगार समाचार का स्रीज स्टार्ट किया है जो कि हर संडे को लाने की कोशिस करता हूँ तो यह जो दूसरा इंप्लाइमेंट निउज है रोजगार समाचार का दूसरा वीडियो है पंदरा भी भागों में वेकंसी निकाली जा रही है लगबग 25,000 वेकंसीयां रहेंगी और इसमें हर एक राज्यों की वेकंसी रहेंगी ठीक है तो आप वीडियो के इंत्व बने र और वाकस के मादम से उमषे डिसकेफियों में दी गई जी मेल के मादम से कांटेट कर सकता है चलिए व यडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको पहली वेकंसी के बारे में बताते हैं तो सबसे पहले फ्रेंट्स आप देख पा रहे हो SSC के तरफ से रिक्वार्मेंट निकाली जा रही है और हम आपको उता दें जितनी भी वेकंसियों के बारे हम आपको उताएंगे उन सभी वेकंसियों का लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में देखने को मिलेगा जो आफिसल वे इसके लिए कर सकते हैं इस वीडियो में दी जाएगे फ्रेंट्स आप डिस्क्रेप्शन में दी गई लिंक से जाके अपना नोटिफिकेशन अच्छे से रिट करने ना उसके बाद ही आविदन करने की कुसिस करना अपलाई भी आप देख पा रहे हो 100 रूपए यहां पर र आप देख पारे हो बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन यानी बीपी से के कॉर्डिंगे रिकॉर्मेंट निकाली जा रही है एडिटर की 373 एडिटर बिहार पंचायत एडिटर सर्विस डिपार्टमेंट की तरफ से ग्रिजेशन अगर आपने किया है या आपने M.B.A. किया है है सिय किया है या सिय किया है ग्रिजेशन आप भी काम में हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं 21 से 37 साब की उम्र होनी चाहिए ठीके मेल कंडिडेट के लिए है ठारन ओमर 2020 इसकी लाट डेट रखी गई है पांच जार दोसुर रुपे से इसकी सेलेरी की स्टार्ट की गई है ठीक है और ये बिहार की लोगों के लिए है लेकिन आप कहीं से भी विलोग करते हैं इसके लिए आवेदन आप कर सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर बात कर लेते हैं माध्या प्रदेश पुलिस से जो की पुलिस हेड carter के से requirement निकाली जा रही है और बह साथ जनूरी इसकी यहां पर आप देख पारे हो जो रजिस्ट्रेशन का डेट है वो 24 डिसमबर है और अप्लाई फ्री आप देख पारे हो जो होगा यह सब आप नोटिफिकेशन में जाके चेक आउट कर सकते हैं ठीके । अप्लाई कर सकते हैं मर्द्विप्रदैश के male and female candidate और other states से भी इसके लिए आप पूब अवेदन कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर तो यह हाई requirement के लिए requirement निकाली जा रही है आई आई बी पीस और आर बी की तरफ से आप देख पार है हो 95 प्लस यहाँ पर 95 प्लस प्लस यहाँ पर होनी चाहिए यानि जन्रल बैंकिंग ऑफीसर यानि मैझर ऑफीसर इसके यानि एस्पेसिलिस्ट ऑफीसर मैझर और यहाँ पर देख पार हो यहाँ रमनेजर दिया गया है और इनकी जो एजुकेशन कॉलिफिकेशन है ग्रिजुएशन पास है या फिर आप आप ला डिगरी किये हैं या फिर इंजिनेरिंग डिगरी है या C.A. है या M.B.A. है ठीक है बिड़ीन 18 से 40 आप क्यों रहोनी चाहिए री ओपन डेट यानि फिर से इसकी डेट ओपन की गई है जो 26 अक्टूबर से 9 नॉमबर तक के बीच में और अपलाई फी आप यहाँ प की गई है ड्राइबर की एंड मल्टी टास्किंग स्टाप की आप यहाँ पर आप इजबिलिटी देख पारे हो मैट्रिकुलेशन यानि कि आपका प्टेंट पास होना चाहिए विड़ीन आपकी जो 21 से 38 के बीच में आपकी उमर होनी चाहिए लास्ट डेट यहाँ पर 21 अक फिरहमर्स्यल बेंक यानी यूको बेंक के तरब स्टाफ से रिकॉरमेंट निकाली जा रही है और यहाँ पर 59 इंजिनियर्स और इकोनामिस्ट और आप देख पारे हो स सोस्ट है अकांटर का भी है है और भी अधर पोस्ट हैं जिनकी क्निस्वैजिक्विकुलेशन यहाँ और इंजिनिरिंग डिगरी PG या CFA है और 21 से 40 के बीच में आपकी उम्र है 17 नूम्बर 2020 तक इसके लिए आप आवेदन कर सकते हो सेलेरी आप देख पार हो 11800 रुपे से यहाँ पर क्या है कि अपलाई फी है इसकी ठीक है सेलेरी यहाँ पर 3700 रुपे से स्टार्ट है औलाइन है कोलकाता के तरफ से रिक्वाइमेंट निकाली जारी आप किसी भी स्टेट से बिलोग करते हैं इसके लिए आवेदन कर सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं आपर IBPS कलर के लिए रिकामेंट निकाले जा रही है 2557 कलर की वेकंसी है यह ग्रेजियोशन पास है आप इदन कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर सिक्कम उनिवर्सिटी के तरफ से रिकामेंट निकाली जारी आठ लोवर डिविजन कलर का है ठीक है यहाँ पर आप देख पारे हो लेबरेसियन का है डिप्टी लेबरेसियन का है और भी कहीं सारे वैरियस पॉस्ट यहाँ पर निकाले जारे हैं इनकी जो योगता है वह 10th पास 12 पास पीजी और PhD डिगरी तक है ठीक है अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग कॉ की गई है जो कि आप नोटिफिकेशन में रीट करके जबूर इसको आवेदन अगर करना चाहते हैं तो पढ़िएगा एज लिमीट आप देख पा रहे हो अठारा से बासाट वर्स के बीच में नहीं हो चाहिए लाज्ट डेट यहां पर स्वलानबाद 2020 रखा गया है अब कमिशन BPSC के तरफ से रिकॉर्मेंट निकाले जा रही है पोस्ट की बात करते हैं तो 731 पोस्ट जो BPSC छाषटों ही किये वेकंसी है कमबाइंड कमपटेटिव एक्जाम के लिए ग्रिजेशन इसकी कॉलिफिकेशन रखी गई है ठीक है बिडवीन 20 से 40 साल के बीच में पहले से आए थी और आवेदन का डेट यहां पर बढ़ गया है और अप्लाइफ ही आप देख पारे हो 600 रुपे रखी गई है जनर के लिए अधर कंडिट के लिए यहां पर डेट सुरुपे रखी गई है यानि कि जैसे कि सीच्ट पीच कंडिडेट है से लिरी लेवल सेव और क्लर्क ग्रेट सेकेंड और जूनियर आप देख पारे हो जूसियल एसिस्टेंस और अधर रिकॉर्मेंट है यानि कि वैरिस पोस्ट के लिए है और गिजैसन पास है या फिर बेसिक नॉलेज आप कंप्यूटर का होना चाहिए और बिट्विन 18-40 के वह बीच में आपक कर सकते हो और किसी भी स्टेट से इसके विए आविदन आप कर सकते हो हिमाचल प्रदेश से हाँ पर पोस्टेर सरक्ल करका रिकॉर्मेंट निकाला जा रहा है यानि कि अग्रामी डाग विभाग का जीडियस का टेंध पास इसके लिए आविदन कर सकते हैं 18-40-90 की उंग्र डिपार्टेंट महारास्टाब पोस्टल सरकर के तरफ से आप देख पारे हो 13 से कत्र पोस्टमेन के लिए जो मेल गार्ड या मल्टी टास्किंग स्टाफ होते हैं उनके लिए रिक्वाइमेंट निकाली जा रही है 10 पास और 12 पास क्वालिफिकिसा रखे गई है 18 से 27 के बीच में आपकी उम्र होना चाहिए और 3 नॉम्बर 2020 तक इसके लिए आप आवेदन कर सकते हो और यहाँ पर 500 रुपे रखा गया है जनरल कंडिडेट OBC के लिए और 100 रुपे यह CST कंडिडेट के लिए है और जो भी फीमेल कंडिडेट है और सेलरी 18 से स्टार्टिंग है ठीक है ओनलाइन आवेदन है महाराष्ट के तरफ से निकाली जा रही है तो मेल और फीमेल इसके लिए आप आवेदन कर सकते हो ठीक है बागे बढ़ते हैं यहाँ पर उत्तरा खंड के तरफ से यहाँ पर आप देख पार हो निकाली जा रही है शब ओर्डिनेट सर्विस सेलेक्शन कमिशन यानि की यू की एससी के लिए और यह जो है चौदा से कतिस पोस्ट पर एल्टी ग्रेट अस्टेशर के लिए रिकॉर्मेंट है और ग्रेज़ेशन प्लस एल्टी डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए फिर आप बीएट किये हैं तो बिट्वीन 21 से 42 के बीच में और चार दिसमबत तक इसकी लाज डेट है तीन सो रुपे इसकी अप्लाइफ ही रखी गई है जनरल के लिए जो अधर कंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर जैसे के स्टीट पी डवलोडी है डेट सो रुपे रखी गई है ठीक है और यूके के लिए बाकी अधर स्टेट से जैसे आवेदन करते हैं तो उनके लिए तीरत के दरफ से रुपेंट लेट ये जो है सोला की पर ठीक है टेकनिकल इसिटंस और यानि कि पोस्ट यहां पर सोला है और जो वाइडियस पोस्ट है जैसे जूनियर टेकनिकल असिस्टंस एकांटेंट जूनियर hindi टांसलेटर अर वेरियस और टॉयल पास या जैसे अलग-अलग पोस्ट हैं उन सभी के लिए अलग-अलग कौलिफिकेशन रखी गई है और एज लिमिट मेग्जिमूम 45 यर से मैं यहां पर सौट इंफार्मेशन दे रहा हूं सारी डीटियल जाने के लिए आप इनके आफिसिल वेफसाइट से नोटिफिकेशन के पर वि लिए दिया और यह जो हमने एक पीडियाप बनाया है रोजगार समाचार का वो टेलिग्राम पे सेंड कर देंगे साथ में इन सभी वेफसाइट का भी लिंक डिसक्रेप्शन में देने की कोशिस करेंगे और टेलिग्राम में भी सेंड कर देंगे ठीके बाकि आप लोग स्क्रेप करें